नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Mithun S M L YouTube channel पे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ram mandir का उद्घाटन हो चुका है और इनमें से बहुत सारे राजनेता आए, बहुत सारे राजनेता नहीं आए। इसी में से बात करने वाले हैं आज हम कि कांग्रेस के नेता क्यों नहीं आए, यानी कांग्रेस के जो मेन मेन नेता है जैसे राहुल गांधी हो गया, बहुत सारे ऐसे सोनिया गांधी हो गया, बहुत सारे राजनेता जो है नहीं आए। क्यों नहीं आए? तो उसका मानना था ये कि अगर हम वहाँ पर चले जाते ram mandir के उद्घाटन में तो वहाँ पर मोदी को सीधा फायदा पहुँचता वोटिंग के समय, क्योंकि सभी जानते हैं कि मोदी जी ने अच्छा काम किया है, वैसे भी मोदी जी ने अच्छा काम किया, वैसे भी आप उसको जो है ना वोटिंग का समर्थन मिलेगा मोदी जी को। कांग्रेस ने ये गलती कर दिया कि उसको वहाँ पर जाना चाहिए। ऐसे क्या लगेगा कि हमारे भारत के जो जनता है, जो हिंदू समाज से है, ऐसे में सोचेगा कि कांग्रेस जो है ये हिंदू विरोधी है, इसीलिए ये ram mandir उद्घाटन में नहीं आए। कांग्रेस को आना चाहिए था या सोनिया गांधी आ जाती तो कम से कम ये होता कि जनता के मन में ये रहता कि नहीं, ये भी हमारी आस्था के साथ मिलजुल कर खुशियां मना रहे हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं किया कांग्रेस ने, जिससे कि उसको बहुत भारी नुकसान होने वाला है आने वाले चुनाव में, ऐसा कुछ संभावनाएं लग रही है। अब आगे क्या होगा इसके बारे में आप और हम सभी जानते हैं कि आप सभी जानते हैं कि ram mandir अभी पूरा नहीं बना है। हम सभी देशवासी जानते हैं कि ram mandir पूरा नहीं बना है, अभी भी उनका काम हो रहा है, यानी अभी उनको बनने में कम से कम दो साल का समय लगेगा। दो साल समय तो लगने ही वाला था, हाल ही में चुनाव होने वाला है, तो सरकार जो कि इसके पीछे लगी हुई थी, मंदिर के पीछे, मंदिर बनवाने के पीछे, वो लगे हाथ उसका उद्घाटन कर दिया ताकि लोग अभी से उसको देख सकें, श्री राम भगवान के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जान सकें, कैसा भव्य मंदिर बना है, ये सभी लोग वहाँ जाकर के देख रहे हैं। और हम सभी ने जैसा कि देखा कि बाईस जनवरी को हम सभी ने दीपावली मनाया है, जो कि बहुत ही अद्भुत रहा। ये दीपावली का ही एक छोटा सा रूप था, लेकिन यहाँ पर भी पूरा मज़ा आया हमारे भारतीय जनता को होगा। इससे ram mandir का जो उद्घाटन हुआ है उसका सीधा फायदा नरेंद्र मोदी जी को पहुँचने वाला है। तो आप लोग क्या प्रतिक्रिया रखते हैं हमारे इस वीडियो के बारे में, तो कमेंट करके हमको ज़रूर जानकारी दें। और वीडियो पसंद आ रहा हो तो ज़रूर वीडियो को शेयर कीजिए और सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, अपने दोस्त लोगों को सपोर्ट भेजिए और बोलिए सपोर्ट करने के लिए। तो कैसा लगा हमारा ये वीडियो ज़रूर बताइए कमेंट करके। तो एंड करते हैं इस वीडियो को।